बच्चे ने जन्म नहीं लिया, जन्म लेने वाला है, लेकिन उसके साथ कुछ डेंजर हो गया है। वो डेंजर क्या होता है? जनरली बच्चा गर्भ के अंदर ही पोटी कर देता है। उससे क्या खतरे होते हैं, क्या लक्षण होते हैं, किन कंडीशंस में बच्चे के गर्भ में ही पोटी करने के चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं, सारी बातें डिटेल में समझेंगे। महत्वपूर्ण विषय है। कई केसेस ऐसे देखे गए हैं कि शिशु की जन्म के समय मृत्यु हो गई, तो इससे कैसे बचें, इसको कैसे समझें, ये जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती है अगर आपकी भी डिलीवरी डेट करीब आ रही है। नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube mom चैनल में। यहाँ ढेरों इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूँ बड़े प्यार से। आप सभी के भी बहुत प्यारे रिस्पॉन्स मिलते हैं। आपको हमारे शॉर्ट्स कैसे लग रहे हैं हमें कॉमेंट करके बताएं। अगर अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखें। Tuesday special postpartum care episodes आप देख रहे हैं या नहीं, यह भी हमें ज़रूर बताएं। तो आइए हम जानते हैं कि गर्भ में शिशु पोटी कब कर देता है और इससे कैसे बचें। फ्रेंड्स, गर्भ में शिशु यूरिन तो करता है, वो एमनियोटिक फ्लूइड में रिलीज होता है, फिर उसको स्वैलो करता है, फिर यूरिन करता है। वो स्टेराइल होता है, इससे कोई इन्फेक्शन का किसी तरह का रिस्क नहीं होता। लेकिन कई बार जो पोस्ट टर्म डिलीवरीज होती हैं उनमें बहुत रिस्क होता है कि शिशु गर्भ में पोटी करते हैं। वो पोटी कैसे करता है? गर्भ में तो शिशु कुछ सॉलिड नहीं खाता, लेकिन शिशु के शरीर पे कुछ रोएदार, कुछ चिपचिपा सा लैनुगो नामक पदार्थ होता है। तो जन्म से पूर्व बच्चा उसको थोड़ा बहुत स्वेलो करता है और जन्म के बाद जो पहली पोटी बच्चा करता है, meconium जिसको कहते हैं, हरी सी थोड़ी डार्क कलर की चिपचिपी सी स्टिकी सी होती है। लेकिन कई बार पोस्ट टर्म डिलीवरीज में शिशु गर्भ में ही पोटी कर देता है और कहा जाता है कि बच्चे को रिस्क तुरंत डिलीवरी करानी पड़ेगी और ऐसे में कई बार सी सेक्शन की सलाह डॉक्टर देते हैं ताकि बच्चे को बचाया जा सके, और ये फेयर भी है। तो ऐसे में क्या रिस्क होता है? अगर डॉक्टर कह रहे हैं कि बच्चे ने पोटी कर दी तो ऐसे में बच्चे को क्या रिस्क होता है? कई लोग समझते हैं कि वो बेवकूफ़ बन रहे हैं और उन्हें बरगलाया जा रहा है। तो आइए समझते हैं कि सच्चाई क्या है। जो पोटी करता है पेट में, अगर वो नेज़ल पैसेज में फंस जाता है, क्योंकि बच्चा फ्लूइड के अंदर होता है और वो सॉलिड सब्सटेंस अगर उसके नेज़ल पैसेज में चला जाता है तो वो ब्लॉक हो जाएगा। एयर पैसेज ब्लॉक होने से या लंग्स में ट्रेसेस या वो मटेरियल जाने से, ब्लॉक होने से बच्चे की डेथ हो सकती है। तो इसीलिए प्रॉम्प्टली डॉक्टर कहते हैं कि सी सेक्शन करके बच्चे को डिलीवर करना पड़ेगा और फ्यूचर में भी या आफ्टर डिलीवरी भी बच्चे को सांस से रिलेटेड तकलीफ रहती है, इन्फेक्शन का खतरा रहता है, तो उसको ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है। जब बच्चा जन्म लेता है और अगर नीले रंग का दिखाई देता है या फिर बहुत लिथार्जिक हो, ना रोए ज़्यादा, ना हरकत करे, तो आप समझ लीजिए कि कुछ इस तरीके के इश्यूज हो सकते हैं। अगर आपके डॉक्टर ने बताया कि बच्चे ने पोटी कर दी है तो उसको ट्रीट किया जाता है स्पेशल यूनिट में। बारह से बीस प्रतिशत डिलीवरीज में ये कंडीशन होती है, इसलिए आपको जानना ज़रूरी है। तो कभी भी आपको अगर ऐसी सलाह दी जाती है तो आप अपने बच्चे की सेफ्टी, सुरक्षित डिलीवरी की तरफ बढ़ें। तो हम जानेंगे कि बच्चा पेट में पोटी कर क्यों देता है।
सबसे पहली चीज़ कि मदर को कोई हेल्थ इशू है, जैसे कि प्रीक्लैम्पसिया, डायबिटीज़, हाई बीपी के इश्यूज अगर हैं, कोई भी अगर हेल्थ इशू है तो ऐसे चांसेस ज़्यादा रहते हैं। दूसरा, लेंथ ऑफ प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी की लेंथ ज़्यादा है, अवधि ज़्यादा हो गई है तो भी गर्भ में पोटी करने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। डिलीवरी का जो प्रोसेस होता है, पेन आया लेकिन एक दिन दो दिन उलझ रहे हैं, धीरे धीरे बढ़ रहा है, बढ़ नहीं रहा, रुक गया। डिलीवरी का अगर प्रोसेस लंबा होता है तो ऐसे में भी शिशु गर्भ में पोटी कर सकता है। तो कई बार आप देखते हैं नॉर्मल डिलीवरी के लिए जाते हैं, लेकिन ऐसी कंडीशन बनती है कि सी सेक्शन करके बेबी को डिलीवर करना पड़ता है। कई बार बेबी की ग्रोथ जो है प्रॉपर नहीं होती, पूरी नहीं हो पाती है गर्भ के अंदर, तब भी ऐसी कंडीशंस बनती हैं। ये स्टडीज़ बताती हैं, सारे फाइंडिंग्स स्टडीज़ के हैं जो कि मैं आप सभी को पेश कर रही हूँ। प्लेसेंटा जो बच्चे को न्यूट्रिशन, ऑक्सीजन सप्लाई करती है, जैसे जैसे बच्चा ग्रो करता है प्लेसेंटा में एजिंग होती है, यानी कि प्लेसेंटा से जो भी ट्रांसफ़र बच्चे तक आ रहा था, जो भी मटेरियल ट्रांसफ़र हो रहा था, जो न्यूट्रिशन ऑक्सीजन मिल रही थी, उसकी क्वांटिटी कम होने लगती है। तो प्लेसेंटा में जब एजिंग होती तब भी इस रीज़न से भी बच्चा वूम में पोटी कर देता है। तो कुछ रीज़न है जो आप समझें, जानें, जानकारी के लिए हैं। आशा करती हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। हमारे और भी वीडियोस को ज़रूर देखें। Thanks for watching, stay tuned, bye.